कि अज़े गाइस कैसे वाप लोग उम्मीद करता हूं सभी लोग बढ़िया होंगे तो यार स्वागत है आप सभी का जुरासिक वर्ल्ड गेम के एक और ने एपिसोड में और गाइस आज हम लोग यहाँ पे क्लेश वाफ टाइटन इवेंट को जो कि हमारा अनलोक हो चुका ह है उसको भाई पूरा कंप्लीट करने वाले हैं और भाई उसके अंदर हमको मिलने वाला है सेगनोसोरस का काड़ भाई साथ उसको भाई कलेक्ट करेंगे एंड या भाई तो चड़िये गाइस शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले भाई तुम लोग देख सकते हो यार सुनो सोरस हमारे पास टोटल हो चुके हैं सोलह भाई सोलह सुनो सोरस को मैंने हैच करा एंड भाई अभी हमारे पास टोटल दो मैक्स लेबल के सुनो सोरस होने वाले हैं तो भाई सुनो सोरस की फैमली हमारे पास होने वाली है तो या भाई उनी को मैं अभी मैक्स कर रहा हूं तो द तो उससे पहले भाई हमारी जो हैचरी खाली हो चुकी है उसके अंदर में अपने इंडोमिनस को जो हमारे पास दो-दो टोटल जनरेशन टू आले हो जाएंगे और एक मैं पर्चेस कर लूँगा तो भाई टोटल चार हो जाएंगे हमारे पास तो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा एंड अभी एक और भाई जगह खाली है तो मैं यहाँ पर एक भाई तकड़े वाले जो एक हफ्ता लेते भाई है ортion Rcent ratio gantop saras जो हमारा है उसको लगा देते है अइनड हाँ वाई उसी को लगा देते हैं क्योंकि उसको भी हमें जल्द़ी से max level का करना है और उसका hybrid काफी जादा powerful बनता है तो उसको बनाना है ओके तो भाई ये काम हो गया हमारा एंड अभी यहां पर भाई ट्रेड आया हुआ है तो ट्रेड को एक बाद चेक कर लेते हो के तो custom trade में भाई हम लोग यहां पर फूड पर चेस कर लेते हैं थोड़ा सा और भाई हमको काफी अच्छा है यहां पर फूड मिल चुका है एंड यहां पर तुम लोग देख सकते हो भाई हमारे पास 19,280 हो चुके है JW points मतलब की भाई हम लोग यहां पर अभी pack opening कर सकते JW points की तो सीधा चलते हैं भाई 10,000 JW points का यहां पर crate खरीटते हैं हम लोग एंड देखते हैं भाई हमको pack के अंदर कौन सा dinosaur मिलने वाला है भाई उमीद कर रहा हूं कि कोई अच्छा सा dinosaur ही देंगे यह लोग तो चलिए गाईस यहां पर open करते हैं इसको और क्या लगता है भाई ओके भाई कच्छुआ मिला है हमको मतलब ठीक है भाई चलो कोई दिक्कत नहीं है I think 3 है मेरे पास यह कच्छुआ और अभी यह 4 हो गया तो मतलब ठीक है भाई 30 लेवल का हम लोग future में कर सकतेंगे उसको और बस इसके बाद ना मिले तो ही अच्छा है तो एक और अभी यहां पर बचा हुआ है लेकिन भाई उसके लिए मुझे थोड़े से JW points चाहिए होंग तो मैं trade में यहां पे नहीं मिल रहा है guys 33 मिल रहा है और उसके लिए भाई मुझे tough shield देना पड़ेगा जो कि मैं बिलकुल भी देना नहीं चाहता तो उसको यहां पे छोड़ देते हैं और अभी चलते भाई battle में and battle complete करते हैं उसके बाद भाई हमको काफी जादा यहां पे JW blue point मिलेगा तो उसे हम लोग अगली भाई create की opening कर देंगे फिलाल यहां पे जो पहला fight होने वाला है वो भाई काफी जादा danger होने वाला है क्योंकि देख सकते हो यार सारे VIP dinosaur आये हैं और सारे max level के VIP dinosaurs हैं तो भाई काफी जादा powerful हैं यह लोग and मुझे यहां पे भाई अच्छ इसको आई तिंक टी रेक्स हमारा समाल लेगा and इसको ले लेते हैं भाई hopefully हम लोग win कर पाए try मार लेते हैं मतलब team हमारी काफी ज्यादा week हो चुकी है लेकिन फिर भी एक try तो मार ही लेते हैं सायद विन कर पाए हम लोग देखते हैं चलिए एक सीड़ मैंने लगा दिया है वैसे अभी dino swipe करेगा ओके तो इसने अपने भाई harby boris को swipe कर दिया जो कि हम लोग चाहते थे and अभी क्या करेंगे एक seed लगाएंगे और एक hold करेंगे और अभी 2 point उसके पास तो देखते हैं क्या करता है down तो नहीं कर पाएगा ओके उसने attack भी नहीं करा तो अच्छी बात ह भाई 4 point को सीधा hold कर लेंगे हम लोग and अभी उसने seed लगाए थी चलिए यह भी सही हो गया और 3 point आ चुके हैं 2 का attack ना दे बस ओके तो भाई 3 के 3 attack ले दिये तो भाई ये काफी सही किया इसने मतलब हम लोग जिस काम के लिए therisiness को लाए थे उसने अपना काम कर दिया और हमारा टी रेक्स भाई यहां पर तीन नहीं चार attack में भाई इसकी बैंड बजा सकता है तो चार का attack देते इसको चार point को हम लोग सीधा hold कर लेते हैं and अगला dino भाई हमको यहां पर one shot kill कर सकता है I think या भाई सहाब one shot kill कर सकता है हमको इसका flyer चलो देखते भाई 3 attack करता है कि चार attack वैसे ज्यादा चांसस यहां पर 3 attack कही हैं लेकिन देख लेते हैं भाई 4 attack कर देगा तो अच्छी बात है देखते हैं क्या करता है ओके तो भाई उसने 4 के 4 attack दे दिये जो कि भाई काफी अच्छी बात है वैसे ज्यादा तर डाइनोस और यहां पर 3 attack ही देते हैं लेक एंड तीन पॉइंट को होल्ड कर लेंगे और यहां कह सकते हैं भाई हम लोग यह वाली बैटल जीट चुके हैं ओल्मॉस्ट देखते भाई अगला डैनो क्या करता है यहां पर अगर यहां पर चार सीड लगा देता है तो हम लोग बैटल हार जाएंगे लेकिन भाई इसने च तो भाई हमारे डैनो ने भाई उसकी खोपड़ी तोड़ दी अपने खोपड़ी से तो मतलब समझे लो इसकी खोपड़ी कितनी ज्यादा स्ट्रोंग है चलो भाई यहां पर हमने पहली बैटल तो जीत ली है और भी देख लेते एक भाई सेकेंड वाली बैटल में कौन- प्रोंग यहां तो हमारे वोटर वाले डैनोसओर तो उनको सम्हाली लेंगे मैं यहां पेक पर काम कर सकता हूं कि भाई नई यार हमारा वंदाझनागो सोरस जो है जिसकी उसकी हेल्थ जितनी है इतना ही यह तनना ही डेमेज हैं बैग इसके एंकेलोसारस जन्रेशन 2 का तो तो भाई नूंडागो सोरस को ले जाने का कोई भी फायदा है नहीं तो मैं यहाँ पे अपने भाई जो वोटर वाले डाइनो सोर है क्या नाम है भाई इसका डिपलो सुचर्स उनको ही ले करके जाने वाला हूँ एन्ड भाई देखते हैं कि क्या होता है बेटल के अंदर अगर सब कुछ मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से हुआ तो भाई हम लोग यह वाली बेटल भी जीद जाएंगे जैसे कि अगर इसने अभी डाइनो स्वाइप करा तो लेकिन इसने डाइनो स्वाइप नहीं करा तो भाई यहाँ पे थोड़ी सी गड़बर हो रही है मुझे लगा था कि यहाँ पे डाइनो स्वाइप होगा जिसके लिए भाई मैं यहाँ पे अपने स्पाइनोटा सुचर्स को लाया था लेकिन भाई इसने तो डाइनो को ही स्वाइप नहीं करा चलिए तीन पॉइंट को होल्ड कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे अभी यह तीन के तीन अटेक दे दे तो अच्छी बात होगी वैसे इसने दे दिया भाई चलो अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि भाई तीन अटेक लगेंगे इसको डाउन करने के लिए और उसको टोटल चार पॉइंट आएंगे तो हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं क्या कर सकते भाई तीन शीड लगा दें चलो तीन शीड लगा देते हैं एक होल्ड कर लेते हैं और देखते हैं भाई अगला डाईन आटेक करता है कि नहीं वाई हमीत तो है कि भाई आटेक कर देगा क्योंकि दो आटेक में मेरे को डाउन कर सकता है और चार पॉयिंट है तो चार के चार आटेक करेगा यहाँ पर और भाई इसमें 4 के 4 अटेक भी कर दिये और हमारी हेल्थ भाई देखी सकते हो कितनी ज़्यादा डाउन होगी तो इसको भी 3 अटेक में खतम करते हैं और अभी भाई जो हमारे पास पोइंट बचे हुए है उनको होल्ड कर लेते हैं और भाई इसका एंकिलो सोरसी यहाँ पे बचेगा फाइनल डाइनो तो उसको हमारा वाटर वाला डाइनो सम्हाल लेगा आई तिंक लगता तो है देख लेते हैं क्या होता है तीन अटेक यहाँ पे यह देदेगा मतलब इसके पास एक सिल्ड बचेगी और हमारे पास टोटल 6 पॉइंट हो जाएंगे तो 5 पॉइंट में तो भाई 4000 की हेल्थ इजिली ड्रेन कर देगा हमारा तो चलिए भाई 6 के 6 अटेक देते हैं और 5 का फटका लगा इसको और भाई 6000 की यहाँ पे डैमेज पड़ा तो भाई 4000 की हेल्थ थी और हमने यहाँ पे भाई 6000 का डैमेज दे दिया इसको तो भाई काफी सही हमारे डिपलो सुचस ने यहाँ काफी सही अटेक करा अगर उतने पॉइंट्स नहीं होते तो भाई हम लोग बैटल हार जाते चलो लेकिन हमने भाई बैटल किसी तरह निकाल लिया क्योंकि भाई बैटल थोड़ी सी इधर उधर निकल गई थी कल्कुलेशन के हिसाब से काम नहीं हो रहा था लेकिन इस वार भाई सब चीच कल्कुलेशन के हिसाब से होना चाहिए देख लेते भाई यहाँ पे काम करते हैं हम लोग एक फ्लायर ले ले लेते हैं तो फ्लायर में ले लेते भाई पीटी को यहाँ पे पीटी सही रहेगा एंड सेकेंड डायनो आ जाएगा यहाँ पे इसका एक्रोगेंथोसोरस तो उसके लिए हम लोग ले लेंगे अपने वाटर वाले डायनो को एंड लास्ट में भाई हम लोग अपना सबसे पाउरफुल फ्लायर ले लेंगे टेपे जा लो सिफेलस और देखते भाई क्या होता है contradiction के हिसाब से चलता है कि नहीं देखतेँ डायनो को swipe करेगा कि नहीं enemy मेरी calculation के हिसाब से तो करना चाहिए इसको और और भाई इसने ce pas कर दिया और भी एक टैग भी कर दे भाई चलो भाई इसने एक टैग भी कर दिया तो अभी तक तो भाई बिल्कुल परफेक्टली चल रही है बेटल हमारी एंड दो पॉइंट इसके पास अटेक नहीं करा कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे क्योंकि हम अभी चार के चार पॉइंट को सीधा होल्ड करने वाले हैं एंड उसने दो शील्ड लगाई थी यह दिक्कत होगे थोड़ी सी क्योंकि अभी यह अगर दो अटेक करता है तो उसके पास एक सील्ड बच जाएगी लेकिन इसने अटेक नहीं करा तो चार का डेमेज हम लोग इसको थोड़ सा दे सकते हैं ओके तीन सील्ड लगाई थी इसने चलो भाई अभी देखते हैं चार के चार अटेक करता है कि नहीं करना तो चाहिए और फिर से अटेक नहीं करा भाई साब चार सील्ड होगी मुझे पता है यहाँ पे तो देख लो भाई चार सील्ड ही लगाई थी यह लोगों ने वाई क्लेज वो टाइटन में हमेशा चार सील्ड लगा देते हैं इस बारी देखते हैं अगर इस बारी चार सील्ड लगाएगा तो हमको पांच का अटेक देना पड़ेगा लेकिन भाई इसने तो चार के चार अटेक कर दिए तो भाई फालतु में लाद खाने के बाद भाई चार का अटेक करा अगर पहले ही कर देता तो भाई थोड़ा सा डेमेज नहीं पड़ता उसको चलो यहाँ पर तीन अटेक में इसका काम हो जाएगा एक सिल्ड लगाएंगे चार होल्ड कर लेंगे अभी देखते हैं वाटर वाले डाइनो यहाँ पर क्या करते हैं अटेक करते हैं कि नहीं सोलर सौ का डेमेज है भाई साब इसका और हमारी अच्छी बात यह कि सतर सौ की हेल्थ है तो दो अटेक देने पड़ेंगे इसको और इसने भी भाई चार सिल्ड लगा दिया जहां तक मुझे लगता है देख लेते हैं ओके भाई साब देख लो यार ये लोग भाई हमेशा कलेस अटाइटन में हमेशा ऐसा ही होता है अभी आटेक करेगा ये एंड भाई आटेक कर दिया इसने और अभी इसके पास एक भी पॉइंट नहीं बचे है तो हम लोग यहाँ पे इसको तीन अटेक आइटिंक लगेंगे वैसे दो अटेक में देखते हैं होता है कि नहीं नहीं होगा गाईस तीन अटेक लगेंगे इसको एंड एक शिल्ड दो शिल्ड और तीन डाउन करना तो ना मुंकिन है इसके लिए और इसने भाई कोशिस तो करी लेकित हमारी याद ही एचपी यहाँ पे डाउन हुई चलो भाई साथ पॉइंट में इसका भी यहाँ पे काम तमाम कर देते हम लोग एंड भाई साथ इसी के साथ हमने अई थिंक अपनी थार्ड बेटल जीत लिए भाई लगातार तीन बेटल हमने यहाँ पे कम्पलीट कर दी यहाँ पे चलो भाई साथ हमारे जो टैंक वाले फलायर था भाई उसके तुमने देखे होंगे ध्यान से तो भाई काफी जादा आर्मर उसका काफी जादा खतरनाक है हमारा जो टैंक की तरह दिखता है बिलकुल अभी दो बेटल बची हुए है ओनली और इसको कम्पलीट करना थोड़ा सा डिपिकल्ट है क्योंकि भाई हमारे पास वोटर वाले डाइनो सोरस की कमी हो चुकी है थोड़ी सी तो भाई सबसे पहले मैं यहाँ पे ले करके जाओंगा नुंडागो सोरस को हेल्थ काफी जादा है इसकी एंड सेकंड में भाई हमारे पाई डिपलो सूचस हमारा एंड थर्ड वाला डाइनो हमारे पास हो सकता है हमारा सबसे पाउरफुल काई उस्टापोसोरस भाई साथ नाम बड़े ही अजीब हो जाते है गाई साइब्रिड होने के बाद क्योंकि सबका नाम मिला करके एक नाम बनता है भाई साथ और सूपर हाई व्रिड में तो भाई तीन तीन डाइनोसोर का नाम यहाद पर जोड़ना पड़ता है तो उनका नाम तो भाई हद से ज़्यादा खतरनाक हो जाता है चलो भाई इसने अटेक नहीं करा कोई दिक्कत नहीं गाईस अभी आइधिंक दो अटेक करेगा एंड नहीं करा तो यह हमारे लिए और भी ज़्यादा अच्छी बात है भाई साब हम अभी चार पॉइंट को होल्ड कर सकते सीधा और फिर से उसने सील्ड लगाया था भाई काफी ज़्यादा सील्ड लगा रहा है एंड तीन अटेक कर दिया भाई साब हमारी भाई जिस काम के लिए नुन डागोस वरस को लाए थे उसने भाई परफेक्टली अपना काम कर दिया हमको यहाँ पर आठ पॉइंट कलेक्ट करके दे दिये और एनमी के पास जीरो पॉइंट है तो मतलब समझ रहे हो इसका भाई यहाँ पर गेम बजने वाला है अभी और बज़ गया गाईस यहाँ पर इसका गेम भाई साब जितने डायनोसोर है देख लो भाई सारे मैक्स लेवल के भी आईपी डायनोसोर है भाई कॉंकिवनेटर तो भाई काफी ज़्यादा खतरनाक दिख रहा है और चार के चार अटेक भी कर दिये और डेमेज देख रहो इसका भाई 970 का डेमेज है वीक होने के बाद भी मतलब भाई कॉंकिवनेटर का डेमेज हद से ज़्यादा होता है एंड भाई साब यहाँ पे अगले वाले डायनोसोर का भी 1800 का डेमेज है तो तीन सिल्ड मुझे यहाँ पे लग रहा है कि लगानी पड़ेगी एंड भाई यहाँ पे कॉंकिवनेटर को तो डाउन कर दिया देखते हैं टर्बोसोरस का यहाँ पे क्या हाल होता है भाई साब नाम भी तो कितना ज़्यादा खतरनाक इसका टर्बोसोरस चलो भाई देख लेते हैं अटेक करता है कि नहीं ओके तो इसने अटेक नहीं करा एंड भाई छे पोइंट है अगर इसने चार सील्ड लगाई होगी तो दिक्कत हो जाएगी वैसे दो अटेक में यह दाउन हो जाना चाहिए तो हो जाएगा गाई दो अटेक में डाउन हो जाएगा चार सील्ड भी लगाई होगी तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे क्योंकि भाई हमारा डाइनो काफी ज़्यादा पाउरफुल है दो अटेक में इसकी बेंड बजा देगा और भाई इसी के साथ हमने अपनी चौथी बेटल भी कम्पलीट कर ली है और अभी बसती है भाई फाइनल बेटल तो भाई easy-peasy वो भी निकली जाएगी क्योंकि अभी हमारे पास बहुत सारे डाइनोसोर्स जिन्दा पड़े हुए है मतलब कि भाई कूल डाउन होने के लिए नहीं गए है काफी सारे डाइनोस रिवाइबड है जिन्दा मतलब भाई मर नहीं गए है और अभी इंडोर एफ्टर भी जिन्दा है लेकिन उसकी जरुवत पड़ेगी नहीं हमको क्योंकि भाई अभी भी बहुत सारे डाइनोसोर है और फ्लायर्स को मारने के लिए तो भाई मोनो स्टेगो टॉप्स हमारा अभी तक जिन्दा है एंड भाई यहां पे एक हमको कार्न करते हम लोग मतलब शील्ड लगाते होल्ड क्याही करेंगे बाई दो एक में डाउन कर देगा अगर होल्ड करेंगे तो ओके तो भाई यहां पर डाइनोस हो चुका है जो की हम लोग चाहते थे लेकिन इसने अटैक कर देता तो ज्यादा अच्छा होता अभी मुझे यहां पे दो शील्ड लगाने पड़ेंगे वरना भाई अगर उसने होल्ड कर लिया होगा तो हमको डाउन कर देगा वैसे उसने शील्ड लगाए था जो की अगें अच्छी बात है हमारे लिए एंड अभी दो अटेक कर दिये तो मैं यहाँ पे अभी क्या करूँगा कि भाई दो शील्ड एक होल्ड लगाते है और देखते भाई तीन अटेक करता है कि नहीं कर ले भाई कितना स्मोचर है यार यह तो ओके भाई क्या कर रहा है यह भाई सो गया क्या कंप्यूटर वाला जो इसको चला रहा है यह प्रोग्राम है गाई इस कंप्यूटर पर कोई बैट कर चला नहीं रहा है लेकिन भाई जो भी है क्या हो गया इसको लेग वैक तो नही यार भाई क्या गिलिच है ओके फिला भी चलो भाई अटेक नहीं करा इसने भाई साब लगता है इसका प्रोग्राम जो हो थोड़ी देर के लिए ब्रेक पे चला गया था चलिए तीन शीड़ लगाई थी इसने मतलब कि भाई एक भी यहां पे होल्ड नहीं थे चार के चार अ बता है कि नहीं फिर इसे लगता है भाई इसका प्रोग्राम सो गया भाई साब इतना ज्यादा बग है यहां पर इस गेम में आर मैं क्या ही बताओ चलो चार अटेक तो करें इसने एंड अभी भाई इसकी बैंड बजने वाली है क्योंकि भाई डेमेज देख रहे हो अठार सो का डेमेज है तो भाई तीन अटेक में तो इसका काम हो जागा एक शिड लगाए है भाई मैंने चार होल्ड पे कर लिया है एंड भाई दोनों फ्लायर्स को हमारा मोनो समाल लेगा या फिर बोल सकते है कि हमारा मोनो इन दोनों फ्लायर्स को समाल लेगा मैं बार बार हमेज़े इसका तो चलो चार अटेक करें मैंने उसने चार शीड़ लगाए थी एंड भाई उसने चार के चार अटेक कर दिये और हमारा स्पाइनो यहाँ पे डाउन हो चुका है और अभी इसकी बैंड बजा देगा दो अटेक में तो इसका काम हो ही जाएगा तीन पॉइंट को यहाँ पे होल्ड कर लेते हैं हम लोग तीन पॉइंट को शील्ड पे लगा देते हैं अगला डैनो जो है वो थोड़ा सा वीक होगा क क्योंकि 31 लेबल का ही है और यहाँ पे 800 का डेमेज जा रहा इसका देखते भाई अटेक करता है कि नहीं वैसे करें ना करें हमको क्या है भाई हमारा तो यहाँ पे 7 पॉइंट हो चुके है साथ के साथ अटेक करेंगे और इसका भाई यहाँ पे काम हो जाएगा तो भाई लेजेनरी अटेक यहाँ पे हमारा अनलोक हो चुका है भाई सिंग से हमला एंड भाई जाहब इसके फलायर की यहाँ पे बैंड बच चुके है पूरी तरह से तो भाई जाहब हमने यहाँ पे टोटल पांच बेटल्स क्लेस ऑफ टाइटन की बैक टु बैक विन करिये भाई एक भी बैटल नहीं लूज किये हमने जो कि भाई काफी अच्छी बात है डाइनोसोर्स काफी जादा पाउरफुल है और भाई ट्रेनर तो तुम जानते हो कितना जादा दिमाग वाला है चलो भाई यहाँ पे सेगनोसोरस हमको मिल चुका है एंड 2000 यहाँ पे डियने मिला ह 500 500 गर के दो भार यहाँ पे हमको भाई गिरीन मिला है टोटल 1000 गिरीन मिला है और भाई हमारे पास अभी हो चुके 2400 गिरीन मनी जो कि काफी जाता है और वापस से 10,000 यहाँ पे JW." पॉइंट हो चुके है तो इसकी भी यहाँ पे करेट ओपनिंग करते हैं जल्दी से एंड स सेगनोसोरस का डीने भी अनलोक हो चुका है तो इसका भी हाइबरीड बनाने का ट्राइ करेंगे लेकिन अभी काफी ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि मैं अभी जो मेरे पुराने हाइबरीड से उनको ही अपग्रेड कर रहा हूँ तो भाई यहाँ पे चलते हैं और पैक कोलते हैं भाई यहाँ पे जल्दी से और देखते हैं कौन सा डायनो मिलता है तो भाई क्या लगता है हमको कौन सा डायनो मिला होगा ओके भाई मुझ देखके तो बैरियोनिक्स ही लग रहा है और भाई बैरियोनिक्स ही मिला है हमको तो मिला बैरियोनिक्स तो भाई हमारे लिए काफी सही रहेगा एंड भाई वीडियो काफी जादा लंभी बन चुकी है तो अभी यही तक रखते हम लोग वीडियो में एंड कैसा लगा भाई आज का हमारा भाई पांच टू पांच हमने बैटल से लड़ी बैक टू बैक और हमने सारी बैटल्स विन कर ली तो भाई कैसी लगी बैटल्स कमेंट करके बताना और अच्छे लगे होंगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड मैं मिलता हूं तुम लगों से अगले एपिसोड में जुरासिक वर्ल्ड दि गेम के है